ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। पिछले कुछ दिनों से काफ़ी तब्दीलियां देखने को मिल रही है। लॉकडाउन का फैसला सही था या नहीं, इस पर भी बहस हो रही है। सेंकडो गरीब मजदूर के पैदल जाते काफिलों पर भी मरकजी हुकूमत को घेरने की कोशिश की जा रही है। आखिर हुकूमत बेहतर तरीके से दिहाड़ी मजदूरों के फैसले को हल क्यों नहीं कर पा रही? लाखों करोड़ों मजदूर देश भर में चलते जा रहे हैं। पिछले 40 दिन से भी ज़्यादा तस्वीर रोजाना देखी जा रही है, पर हुकूमत के पास इसका हल नजर नहीं आ। सेंकडो मजदूर थक कर दम तोड़ रहे हैं, पर सवाल उठाने की हिम्मत कोई नहीं कर पा रहा। दबी आवाज में ही क्यों ना हो, पर अब आवाज उठनी शुरू हुई है। और अगर मीडिया इस लोकतंत्र का चौथा सुतून है, उसकी जिम्मेदारी है, उसका हक है कि सत्ता से सवाल पूछे। फिर सत्ता में बैठा नेता कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, एक बार फिर मोदी हुकूमत पर सवाल उठाना लाजमी बनता जा रहा है। कल औरंगाबाद से रेल पटरियों पर चलते जाने वाले मजदूर थक कर पटरियों पर सो गए तो इनकी यह आखिरी नींद साबित हुई। क्या कब तक गरीब मजदूर की जिंदगी का चिराग यूं ही सड़कों पर बुझता रहेगा? फिर सवाल उठता है कि कोरोना महामारी के मद्देनजर बिला सोचे समझे लॉकडाउन का फैसला कितना सही साबित हुआ। कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने तो सरासर गैर जिम्मेदाराना फैसला करार देते हुए कहा कि किसी को भी भरोसे में नहीं लिए बगैर बिना सोचे समझे वज़ीर आज़म इस तरह के फैसले लेते हैं। उन्होंने यह भी कहा कि लॉकडाउन कोई ऑन ऑफ का बटन नहीं है जो कभी भी बंद करे और कभी भी जारी करे। लॉकडाउन के जो ख़तरनाक नतीजे अब बरामद हो रहे हैं, इस पर तफसीलात बयान करते हुए कहा कि मजदूरों के देश में बसने वाले करोड़ों मजदूरों के बारे में सोच समझकर फैसला लेना था। आज भी हज़ारों मजदूर पैदल जा रहे हैं। कल औरंगाबाद की पटरियों पर 16 मजदूर काट कट कर मरने का भी जिक्र किया गया। कांग्रेस ने चौतरफा हमला करते हुए कहा कि नमस्ते ट्रंप से ही भारत में कोरोना वबा दाखिल हुई। लाखों लोगों को ट्रंप को नमस्ते करने से पहले ही भारत में कोरोना के मरीज पाए गए थे। प्रियंका गांधी ने कहा कि कोरोना महामारी के लिए प्रधानमंत्री को जिम्मेदार ठहराया जाए। तमाम पॉलिसियां नाकाम होती जा रही है। गुजरात में कोरोना के लिए सीधे मोदी सरकार को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। इसी तरह से कमलनाथ जो मध्य प्रदेश के वजीर आला, साबिक वजीर आला हैं, कहा कि जब कोरोना फरवरी में ही फैल चुका था तो मार्च 24 तक लॉकडाउन का इंतज़ार क्यों किया गया? अगर फैसला लिया तो कितने रियासतों को एतमाद में लेकर फैसला लिया गया? सवाल यह भी उठता है कि अगर इतनी ख़तरनाक बीमारी है और लॉकडाउन को ख़त्म भी किया जा रहा है और मरीजों की तादाद पचास हज़ार पार भी है, तो किस तरह इस पर काबू पाया जाए? शराबियों की भी भीड़ इसके लिए वजह बन सकती है। आखिर गरीब मजदूर कब तक सड़कों पर दम तोड़ते रहेंगे? औरंगाबाद के हादसे ने वाकई देश की तमाम व्यवस्था पर ही शर्मनाक कर दिया है। जिस अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के बाद प्रधानमंत्री कर रहे हैं, उसी पटरियों पर गरीबों की मौत हो रही है। कैसे पटरी पर लाएंगे अर्थव्यवस्था को जब सैकड़ों हजारों मील अपने घरों को मजदूर पहुंचेंगे तो फैक्ट्रियों को खोलने के बाद मजदूर कहां से मिलेंगे? कहीं ऐसा तो नहीं कि लॉकडाउन ने ज़िंदगी की रफ्तार को ही पटरी से उतार दिया हो। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।
और आगे चले।